बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। डियर फ्रेंड्स, हमारे चैनल Urdu Story Center पर खुशामदीद। चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को भी ज़रूर दबाएं। पेशे खिदमत है पुरअसरार नॉवल Sona Ghat Ka Pujaari.
मुझे ऐसा महसूस हो रहा था कि दोबारा जिंदा हो रहा हूँ। सारी दुनिया से इंतकाम के लिए, मैं सारी दुनिया के बदनीयत लोगों के खात्मे के लिए बेतहाशा मंसूबे बनाता चला जा रहा था। अचानक मुझे पार्वती का ख्याल आ गया, जिसे अब तक मैंने एक नज़र भी ना देखा था, लेकिन जिसकी आवाज़ मैं दो बार सुन चुका था। ये बात अब तक मेरे जहन में खटक रही थी कि आखिर पार्वती ने मेरे मुकाबले में अर्जुन को क्यों मर जाने दिया, जबकि मोहनलाल के बयान के मुताबिक अर्जुन महान शक्ति का मालिक था और देवी देवताओं के जाप करने के लिए उसने पूरा जीवन त्याग दिया था। ये पार्वती क्या चाहती है? अभी मैं पार्वती के बारे में इन बातों पर गौर कर ही रहा था कि खुशबू का एक तेज झोंका मुझे अपने गिर्दो पेश में महसूस हुआ। वीरान खंडरों में जहां हर तरफ गलाजत और गंदगी थी और ताफुन फूट रहा था, संदली खुशबू का गुजर मेरे लिए इंतहाई ताज्जुब खेज था। किसी अनजाने ख्याल के तहत मैंने तेजी से घूमकर अपने इतराफ का जायजा लिया, मगर वहां मेरे सिवा और कोई नहीं था। हर तरफ हू का आलम था, हर शय से वीरानी टपक रही थी। ना जाने क्यों मेरी छठी हिस किसी आने वाले खतरे का ऐलान कर रही थी, लेकिन मैंने इस वहम को जहन से झटक कर दोबारा अपनी मंजिल की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। अभी मैं बमुश्किल दस पंद्रह कदम ही बढ़ा होऊंगा कि संदली खुशबू का वही झोंका फिर मेरी नाक से टकराया। इस बार खुशबू में लोबान की महक भी शामिल थी। मैं एक बार फिर ठिठक कर रुक गया। मैंने तवज्जो से उस खुशबू के बारे में सोचना चाहा, लेकिन मेरे जहन पर जैसे धुंध छा गई थी। मेरा दिमाग आहिस्ता आहिस्ता बोझल होता जा रहा था। इस ख्याल से कि मुमकिन है ये कैफियत निर्मला की बेवफाई के सदमे मेरे ऊपर तारी हो। मैंने दो एक बार फिर अपने सर को झटका, मगर कोई फायदा ना हुआ। मैं एक बार फिर उसी कैफियत से दो चार हो रहा था जो मुझ पर पार्वती देवी के लिए जाप करने के दौरान पैदा हुई थी। मेरी आंखें बोझल होनी शुरू हो गई थी और कुव्वत एहसास रफ्ता रफ्ता मेरा साथ छोड़ रही थी। मैंने हत्तुल इम्कान कोशिश की कि इस कैफियत से छुटकारा हासिल करूं, लेकिन मेरी सारी कोशिशें रायगां साबित हुईं और फिर मुझे बस इतना याद है कि मैं बेहोशी से दो चार हो गया था। मैं कितनी देर बेहोश रहा मुझे ठीक तौर पर कुछ याद नहीं। हाँ, सिर्फ इतना याद है कि जब दूसरी बार मेरी आंख खुली तो मेरी नज़र सबसे पहले उस फानूस से टकराई जो मेरे ऊपर छत पर लटका हुआ था।
मैं हड़बड़ा कर उठा तो देखा ना वो अयोध्या के वीरान खंडरात हैं और ना ही गंदगी की वो मसमूम फिजा, जहां उस वक्त, बल्कि उस वक्त मैं एक बेशकीमत साजो सामान से आरास्ता कमरे में मौजूद था, जहां हर तरफ वैसी ही खुशबू मौजूद थी जैसी मैंने खंडरात में महसूस की थी। जिस बिस्तर पे बैठा था वो भी इंतहाई नरम और आरामदेह था। कमरे में मौजूद हर चीज़ से नफासत टपक रही थी और फानूस में रोशन बरकी कुमकुमे पूरे कमरे को मुनव्वर किए हुए थे। मेरी दाढ़ी भी मुंडी हुई थी। चंद लम्हे तक मैं हैरत से आंखें फाड़े हर शय को तकता रहा, फिर बिस्तर से उछलकर नीचे आ गया। मुझे अचानक मोहन लाल याद आ गया। मैंने सोचा कहीं ये मोहन लाल की शरारत ना हो। एक बार पहले भी उसने मुझे ऐसे ही खूबसूरत जाल में फांस कर अपने इशारों पर नाचने के लिए मजबूर कर दिया था। ये ख्याल मेरे जहन में उभरा तो मेरे इंतकाम का जज्बा भड़क उठा। मेरे साथ अब तक जो कुछ हुआ था उसकी जिम्मेदारी सद फीसद मोहनलाल के ऊपर आयद होती थी। मैंने उन अजियतों को याद किया जो मोहनलाल ने मुझे पहुंचाई थी तो मेरा चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। अब मैं मोहनलाल से खाइफ नहीं था। मुझे कामिल यकीन था कि अब मैं भी महान शक्ति हासिल कर चुका हूँ और मोहनलाल से टकराने की ताकत रखता हूँ। किस विचार में गुम हो कृष्ण कुमार? कमरे में दिलकश नुस्वानी आवाज गूंजी तो मैं चौंक पड़ा। ये आवाज मैंने पहले कभी नहीं सुनी थी। मैंने तेजी से पलटकर इधर उधर देखा, लेकिन कमरे में कोई दूसरा वजूद नहीं था। कौन हो तुम? मैंने घबराए हुए लहजे में पूछा। मुझे नहीं पहचानते, मुझे नहीं पहचानते। वही मुतरन्नम आवाज कमरे में गूंजी। तुम जो कोई भी हो मेरे सामने आकर बात करो। इस बार मैंने करख्त अंदाज में कहा, कृष्ण मैं तुम्हारे सामने मौजूद हूँ। साजों पर रक्सा कोई आवाज दोबारा सुनाई दी। गौर से मुझे देखने की कोशिश करो। अचानक मुझे एहसास हुआ जैसे मेरी नजरों के सामने से कोई दबीज पर्दा धुएं की तरह हट गया हो। अब मैं उस औरत को बखूबी देख रहा था जो मेरे सामने दरवाजे के करीब खड़ी मुस्कुराती नजरों से मुझे देख रही थी। सर से पांव तक उसने धानी रंग की एक साड़ी लपेट रखी थी जिसके अंदर से उसका मरमरी जिस्म झांक रहा था। उसके चेहरे के नक्शो निगार इस कदर हसीन और जाज़बे नज़र थे कि एक लम्हे के लिए मैं उसके हुस्न की रानाइयों में महव होकर रह गया। फिर मुझे मोहनलाल का ख्याल आया तो मेरी आंखों में खून उतर आया। मैंने कहर आलू नज़रों से घूरते हुए कहा, कौन हो तुम? जवाब में हसीनो जमील औरत के रसीले होंठों पर एक खूबसूरत सी मुस्कुराहट उभरी। आहिस्ता आहिस्ता शाहाना अंदाज से कदम उठाती वो मसहरी पर जाकर बैठ गई। मेरे सवाल का उसने कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन उसकी खुमार आलूद नजरें बदस्तूर मेरे चेहरे पर मरकूज थीं। मैं क्या कह रहा हूँ? मैंने झिल्लाकर औरत को मुखातिब किया। सीधी तरह मेरी बात का जवाब दो, वरना मैं सख्ती से पेश आना भी जानता हूँ। इस बार भी औरत के होंठों पर एक पुरवकार मुस्कुराहट उभरी। उसने मुझे चमकीली नजरों से देखते हुए ठहरे हुए लहजे में कहा, कृष्ण कुमार, क्या तुम्हारे अंदर अभी वाकई इतनी शक्ति नहीं है कि मुझे पहचान सको?
औरत की मुतरन्नम आवाज़ कमरे में गूंजी तो मुझे यूं लगा जैसे बेशुमार नकरई घंटियां एक साथ खनक उठी हों। मुझे एतराफ़ है कि मैंने इससे कबल इतनी हसीन औरत नहीं देखी थी। मैं उसके हुस्न से मसूर होता जा रहा था, लेकिन मैं तय कर चुका था कि उससे किसी किस्म की लगावट की बातें नहीं करूंगा। चुनाचे मैंने अपनी तेवरी पर बल डालकर कहर आलूद नज़रों से उसे घूरा, फिर नफरत से बोला, मुझे पूरा विश्वास है कि तुम मोहनलाल के कहने पर यहाँ आई हो, लेकिन इतना याद रखो कि मैं अब अफजल बेग नहीं हूँ, बल्कि कृष्ण कुमार महाराज हूँ, महान शक्ति का मालिक, जिसके आगे तुम जैसी सुंदर नारियों की कोई हकीकत नहीं है। मैं इतना कहकर खामोश हो गया। मुझे यकीन था कि औरत मेरे करख्त लहजे और बिगड़े हुए तेवर को देखकर ज़रूर हरासा होगी, लेकिन मेरा अंदाज़ा गलत साबित हुआ। बजाय इसके कि वो खौफजदा होती, मुझे बदस्तूर तेज नज़रों से घूरते हुए बोली, बोलते रहो कृष्ण कुमार, चुप क्यों हो गए? बको मत, मैंने कड़क कर कहा, मैं तुम्हें एक आखिरी मौका देता हूँ कि मुझे अपने बारे में सब कुछ बता दो, नहीं तो मैं तुम्हें ऐसा कष्ट दूंगा कि तुम तमाम जीवन याद रखोगी। ओ, तुम तो सचमुच के बलवान मालूम होते हो, औरत ने मुस्कुराकर जवाब दिया। फिर नरम आवाज में बोली, कृष्ण कुमार, अर्जुन ने ठीक ही कहा था कि अभी तुम महान शक्ति के मालिक नहीं बन सके हो। तुम्हारी मिसाल उस नादान बालिक जैसी है जो अंगारे को फूल समझकर हाथ में लेने की जिद करता है, परंतु उसे अपनी गलती का ख्याल उस समय होता है जब आग उसके शरीर को जला देती है। औरत के जवाब ने मेरे गुस्से को और भड़का दिया। मैंने बड़ी जलाली कैफियत में अपना हाथ बुलंद किया और उंगलियां झटकने लगा। मेरे हाथों से आग के शोले निकलकर औरत की तरफ लपके। मुझे कभी उम्मीद थी कि नीले पीले शोले उसके कोमल जिस्म को पलक झपकते ही जलकर भस्म कर देंगे, लेकिन उस वक्त मेरी हैरत की कोई इंतहा न रही जब मैंने उन शोलों को उसके जिस्म से टकराकर बेअसर होते देखा। औरत बड़ी लापरवाही से बैठी बदस्तूर मुझे दिलचस्पी की निगाहों से देख रही थी। उसके अंदाज में नरमी, तमकनत और दबदबा था। मैंने भड़कते हुए शोलों का इंजाम देखा तो भौंचका रह गया और आंखें फाड़े खड़ा सकते की हालत में उसे देखते का देखता रह गया। अर्जुन के बताए हुए जाप को पूरा कर लेने के बाद ये मेरी पहली नाकामी थी जिसने मुझे शशदर कर दिया था। अभी मैं इस इसरार पर गौर कर ही रहा था कि औरत के होंठों को जुम्बिश हुई। कृष्ण कुमार, अब क्या विचार है तुम्हारा? मैंने औरत को कोई सख्त जवाब देना चाहा, लेकिन ना जाने उसकी आवाज में क्या सहर था कि मैं अपनी ख्वाहिश की तकमील ना कर सका। जहां तक मेरे ज़हन का ताल्लुक था वो अब भी काम कर रहा था। मैं बड़ी संजीदगी से सोच रहा था कि आखिर ये औरत कौन है। मैं अपने ख्यालात में महव था कि अचानक मेरे ज़हन में पार्वती देवी का नाम उभरा। पार्वती, जिसके बारे में निर्मला ने मुझे बहुत कुछ बता रखा था, जो शिवजी महाराज की हैरत अंगेज और पुरअसरार कुव्वतों का नुस्वानी मजहर होने के साथ साथ बेशुमार सिफात की मालिक थी और जिसे खुद को मुख्तलिफ भेस और मुख्तलिफ सांचों में ढाल लेने की दस्तरस हासिल थी। क्या सोच रहे हो कृष्ण कुमार? औरत ने मुझे दोबारा किसी मलका की तरह मुखातिब किया तो मैं झिरझिरी लेकर रह गया, कोई जवाब न दे सका। फटी फटी नजरों से उसे घूरता रहा। कृष्ण कुमार, मेरे करीब आओ, औरत ने मेरी बौखलाहट पर मुस्कुराते हुए आहिस्ता से कहा। मैंने खुद को संभालने की कोशिश की, लेकिन बेसूद। ना जाने किस शहर के ज़ेरे असर किसी मामूल की तरह मैं उसके हुक्म पर अमल करने पर मजबूर था। मैं हर लम्हे उससे करीब तर होता जा रहा था और फिर मैं उससे एक कदम के फासले पर पहुंचकर रुक गया। हसीनो जमील औरत की आंखों का सहर मेरी बेखुदी में इजाफा कर रहा था। कृष्ण, क्या तुम अब भी मुझे नहीं पहचान सके? तुम देवी हो, पार्वती देवी। मैं बामुश्किल इतना कह पाया। हाँ, तुमने आखिर मुझे पहचान लिया, औरत ने पुरवकार लहजे में कहा। तुम अपनी किस्मत पर नाज करो जो इतनी जल्दी तुम्हें मेरा दर्शन प्राप्त हो गया। न जाने कितने दास और दासियां ऐसी हैं जो अपना पूरा जीवन मेरी भक्ति में त्याग चुकी हैं, परंतु उन्होंने मेरी एक झलक भी नहीं देखी। महान देवी, ये सब तेरी कृपा है। मैंने कहा। कोई चिंता मत करो कृष्ण कुमार, वो मेरे सर पर हाथ फेर कर बोली। मैंने तुम्हारी भक्ति को स्वीकार कर लिया है और इस समय तुम्हें मुक्ति की राह बताने के कारण आई हूँ। देवी, मैंने एक सच्चे अकीदतमंद की तरह बस इतना ही कहा था। फिर ना जाने किस जज्बे के जेरे असर उसके चरणों पर सर रख दिया। उठो कृष्ण कुमार, मैं आज तुम्हें ऐसी शक्ति दान करने आई हूँ जो शिव महाराज के अलावा किसी को प्राप्त नहीं हुई। पार्वती देवी ने बड़ी शफकत से जवाब दिया। फिर मुझे हाथ थाम कर उठाया और अपने बराबर बिठा लिया। मैंने चाहा कि नजरें उठाऊं और उस महान देवी का जी भरकर दर्शन कर लूं, लेकिन मुझे हिम्मत ना हुई। सर झुकाए खामोशी से मैं उसके बराबर बैठा रहा। उसके जिस्म और लिबास से फूटने वाली खुशबू की तेजी मुझे बेखुद बना रही थी। मेरे जहन पर बेहोशी की कैफियत तारी थी। मेरी आंखें आहिस्ता आहिस्ता बंद होने लगी थी और फिर मैंने जो कुछ महसूस किया उसके इजहार पर मैं कादिर नहीं। जब मैं उस तिलिस्म से बेदार हुआ तो मैंने खुद को मसहरी पर लेटा पाया। पार्वती देवी मसहरी से थोड़े फासले पर खड़ी मुझे शफीक नजरों से देख रही थी। उसके होंठों पर मुस्कुराहट मुझे पहले के मुकाबले में ज्यादा गहरी मालूम हो रही थी। खुद मैं भी अजीब सुरूर अंगेज कैफियत से दो चार था, लेकिन ये कैफियत ज्यादा बरकरार नहीं रह सकी। मैं ये सोचकर कि मैं इस समय मसहरी पर दराज हूँ और अजमत की देवी खड़ी हुई है, जल्दी से उठा और हाथ बांधकर पार्वती देवी के सामने सरनगू हो गया। कृष्ण कुमार, मेरा शरीर छू लेने के बाद अब तुम महान शक्ति के मालिक बन चुके हो। पार्वती देवी ने मुतरन्नम लहजे में कहा। तुम्हारे मन में जो इच्छा होगी वो मेरे हुक्म से अवश्य पूरी होगी, परंतु इस बात का ध्यान रखना कि तुम्हारे जीवन में अब कोई दूसरी नारी दाखिल नहीं हो सकती। अगर तुमने कभी ऐसा किया तो तुम्हारा जाप और तपस्या अकारत हो जाएगी। जिस कन्हैया को तुम हाथ लगाओगे उसका शरीर जलकर राख हो जाएगा।
देवी, मैं तेरी हर आज्ञा का पालन करना अपना धर्म समझूंगा। मैं किसी फर्माबरदार सेवक की तरह बोला, मैं तुम्हें वचन देती हूँ कि जब तक तुम मेरे कहे पर चलोगे, मेरा कोई पुजारी तुम्हारे शरीर का बाल भी भीका ना कर सकेगा। याद रखो, अर्जुन की शक्ति महान थी, तुम उसके आगे कभी ना ठहर सकते थे। मैंने सिर्फ तुम्हारे कारण अर्जुन को इस दुनिया से वापस कर दिया है। देवी, तेरा ये दास इस कृपा को कभी ना भूलेगा। मैंने बदस्तूर नजरें झुकाए हुए कहा, कृष्ण कुमार, तुम्हें मालूम है मैं सब कुछ जानती हूँ, मुझसे कोई बात छुपी हुई नहीं रहती। तुम्हारे मन में क्या है मैं ये भी जानती हूँ, पर इस बात को गिरा में बांध लो कि मोहनलाल के सिलसिले में तुम्हें हर समय चौकन्ना रहना होगा। पार्वती ने अपना सिलसिला कलाम जारी रखते हुए कहा, मोहनलाल को इसी वक्त कष्ट दिया जा सकता है, परंतु उसने मेरी भक्ति और तपस्या में सारा जीवन त्याग दिया है। उसने मेरे लिए बथेरे जाप किए हैं। मुझे मालूम है वो मेरे लिए अपना जीवन भी दान कर सकता है। इस कारण मेरी इच्छा है कि तुम उससे दूर रहो और अगर वो तुमसे टकराने में पहल भी करे तो तुमको धीरज रहना चाहिए। महान देवी, मैंने दबी जुबान से कहा, मोहनलाल के बारे में मैं तुझसे बहुत कुछ कहना चाहता हूँ। मोहनलाल बहुत जालिम और पार्वती देवी ने हाथ के इशारे से मुझे रोक दिया। शांति कृष्ण कुमार, मोहनलाल क्या है और कैसा है ये मैं जानती हूँ, तुम्हें बताने की जरूरत नहीं। मोहनलाल ये जानता है कि तुम पर मैं खास नजर रखती हूँ। उसके मन में तुम्हारी ओर से, तुम्हारे मन में उसकी ओर से खोट है। तुम दोनों मेरे बड़े अच्छे सेवक हो, परंतु इतना याद रखो कि मोहनलाल अपनी महान शक्ति और बहुत बड़ा भगत होने के बाद भी पार्वती देवी के इतने करीब नहीं आ सका जितने तुम। मेरी इच्छा है कि तुम मोहनलाल को भूल जाओ, उससे भिड़ने का विचार मन से निकाल दो। तुम दोनों मेरे बहुत अच्छे सेवकों की तरह रहो, बस यही मेरी इच्छा है। देवी, तेरी इच्छा पर मेरी जान कुर्बान है। मैं मोहनलाल को क्षमा करता हूँ, लेकिन मोहनलाल ने पहल की तो ए महान देवी, मैं कैसे खामोश रह सकता हूँ? मैंने इनकिसारी से कहा, कृष्ण कुमार, पार्वती जमानों से मौजूद है। तुम एक देवी के शरण में आने के बाद भी इतने खौफजदा नजर आ रहे हो। क्या तुम्हें हमारे महान होने पर शोभा है? क्या तुम इतने मूर्ख हो कि देवताओं की शक्ति को नहीं जानते? पार्वती के लहजे में इस बार बड़ा दबदबा था। मैं उसकी सहर अंगेज आवाज से लरजने लगा। अजीम देवी, मैंने गिड़गिड़ाकर कहा, मुझे क्षमा कर दे, मुझे तेरे महान होने पर कोई शुबा नहीं। मैं देवताओं की शक्ति को जानता हूँ और मुझे अपनी किस्मत पर नाज है कि मैं तेरे शरण में मौजूद हूँ। मैं बेख्तियार ये जुमले अदा कर रहा था। पार्वती देवी ने मुस्कुराकर देखा और मैंने मौका गनीमत जानकर पूछ लिया, अब मेरे लिए तेरी क्या आज्ञा है? तुम अपने भाइयों से बदला लेने के लिए मचल रहे हो। वो इन दिनों दक्कन में हैं, तुम वहीं जाओ और कुछ दिनों तक आराम करो।
फिर मेरा जब मन चाहेगा तुम्हें वापस बुला लिया जाएगा। देवी, मैं अपने भाइयों से बदला लेने के लिए वाकई बहुत बेचैन हूँ और सबसे पहले उन्हें तलाश करना चाहता हूँ। जाओ कृष्ण कुमार, पार्वती का साया तुम्हारे ऊपर है। मैं तुमसे खुश हूँ कि तुमने निर्मला पुजारन के कारण अपने मन को व्याकुल नहीं होने दिया और उसके चेहरे की सुंदरता को खत्म कर दिया। इस बार पार्वती का लहजा मायने खेज था। महान शक्ति हासिल कर लेने के बाद पुजारियों और भक्तों को किसी एक नारी की खातिर परेशान नहीं होना चाहिए। और फिर तुम्हारे ऊपर तो एक देवी मेहरबान है, तुम्हें इन झगड़ों में नहीं पड़ना चाहिए। मैंने कोई जवाब ना दिया। खामोश सर झुकाए खड़ा रहा। कृष्ण कुमार, पार्वती मुझे खामोश पाकर बोली, मैं जानती हूँ किसी नारी के लिए तुम हमेशा व्याकुल रहोगे, लेकिन मेरे होते हुए तुम्हें इसकी चिंता नहीं करनी चाहिए। जब तुम्हें किसी नारी का ख्याल आएगा मैं तुम्हारे सामने आ जाऊंगी। पार्वती के जुमले का क्या मकसद था मैं मुतलिक ना समझ सका, लेकिन इतना जरूर जान गया था कि वो मुझ पर कुछ ज्यादा ही मेहरबान है। कुछ देर तक वो मेरे करीब खड़ी मुझे देवी देवताओं के शक्ति और धर्म की ऊंच नीच शाहाना जलाल के साथ समझाती रही। फिर मुझे महसूस हुआ कि वो मेरे करीब नहीं है, वो ना जाने कहाँ तहलील हो गई। मेरे पास कोई पैसा नहीं था, मगर मुझे कीमती जेवरात और नकदी महल से ही फराहम हो गई। मैंने उसे पार्वती देवी की मेहरबानी समझकर रख लिया और महल से बाहर चला आया। मुझे सीमतों का पता नहीं था, लेकिन चंद कोस पैदल चलने के बाद मैं अयोध्या पहुंच गया, जहां से मैं दक्कन की तरफ आसानी से रवाना हो सकता था। चंद दिनों के बाद मैं हैदराबाद के एक पुररौनक स्टेशन पर खड़ा था। मेरे जिस्म पर बेशकीमत लिबास था और मैं किसी नवाब से कम नजर नहीं आ रहा था। मैंने अपना शेव भी बना लिया था और अब मैं एक वजीह और पुरवकार शख्स की शक्ल में हैदराबाद में था। हैदराबाद शहर एक कदीम व जदीद, खूबसूरत और बहुत ही मेहमान नवाज शहर है। मैंने अपने क़याम के लिए आला दर्जे के एक होटल को तरजीह दी। होटल वाले मेरा बेशकीमत साजो सामान देखकर सटपटाए ज़रूर थे, लेकिन जब मैंने उन्हें बताया कि मेरा क़याम तवील होगा और मैं बिजनेस के सिलसिले में हैदराबाद आया हूँ तो वो मुतमईन हो गए। मैंने दो हफ्ते का किराया होटल के मैनेजर को एडवांस अदा कर दिया। मेरे पास उस वक्त काफ़ी रकम मौजूद थी जो मैं शाहाना अंदाज में खर्च कर सकता था। अपने कमरे में जाकर मैंने दरवाज़ा अंदर से बंद किया और आराम करने की गर्ज से लेटा ही था कि आंख लग गई। दोबारा आंख खुली तो अंधेरा फैल चुका था। जल्दी से उठकर मैंने हाथ मुंह धोया और नाश्ता करने की गर्ज से नीचे आ गया, जहां डाइनिंग हॉल में पहले ही खासी चहल पहल थी। मैंने खामोशी से एक बैरे को अपने लिए चाय का ऑर्डर दिया और एक मेज़ पर बैठकर अपने भाइयों के बारे में सोचने लगा। बैरा चाय लेकर आया तो मैंने अपने लिए एक प्याली तैयार की और जल्दी जल्दी दो चार घूंट हलक के नीचे उतारता चला गया। एक अरसे के बाद मुझे कायदे की चाय नसीब हुई थी, चुनाचे पहला कप ख़त्म करके मैंने दूसरी प्याली बनाई और उसे पीने में मशगूल हो गया। अभी मैंने निस्फ प्याली ही पी थी कि किसी ने मेरी पुश्त पर हाथ रखकर मुझे मेरे असली नाम से पुकारा।
मैंने घूमकर मुखातिब करने वाले को देखा तो मेरी खुशी की कोई इंतहा न रही। मेरे सामने उस वक्त मेरा एक देरीना जिगरी दोस्त कादरी मौजूद था। मैं प्याली रखकर उठा और कादरी से बड़ी गर्मजोशी से बगलगीर हो गया। काफ़ी देर तक हम बड़ी बेतकल्लुफ़ी से बैठे इधर उधर की बातें करते रहे। कादरी मुझसे मेरे बारे में दरियाफ्त करता रहा और मैं उसे मुतमईन करने की खातिर इधर उधर की हाँकता रहा। फिर अचानक कादरी ने मुझसे एक ऐसी बात कह दी कि मेरा मूड यकलख्त ख़राब हो गया। आज तुम्हारे सबसे बड़े भाई मिले थे, लेकिन उन्होंने तुम्हारे बारे में कोई जिक्र नहीं किया। तुम ठहरे तो उन्हीं के हाँ होगे। नहीं, मैंने बमुश्किल खून का घूंट पीकर अपने गुस्से को जब्त करते हुए जवाब दिया। फिर तुम्हारा क्याम कहाँ है? इसी होटल में। ताज्जुब है, कादरी ने कहा। भाई के होते हुए भी तुम होटल में मुकीम हो। मैं आज ही हैदराबाद आया हूँ, मैंने जल्दी से बात बनाते हुए जवाब दिया। भाई साहब का पता मौजूद नहीं था, इसलिए होटल में टिक गया। क्यों मजाक करते हो अफजल बेग? कादरी ने गैर यकीनी अंदाज में कहा। भला ये कैसे मुमकिन है कि तुम्हें अपने बड़े भाई का पता ना मालूम हो? अगर ऐसा था भी तो तुम किसी पुलिस वाले से दरियाफ्त कर सकते थे। क्या मतलब? मैंने चौंकते हुए कहा। क्या भाई साहब आजकल हैदराबाद में ही तैनात हैं? मियाँ साहिबजादे, हैदराबाद का तो बच्चा बच्चा नवाब साहिब से वाकिफ है। कादरी ने बड़ी संजीदगी से कहा। अगर बुरा ना मानो तो एक राज की बात और बता दूं। कहो। जब से तुम्हारे भाई हैदराबाद में मुकीम हुए हैं, यहाँ की तवाइफों की बन आई है। आए दिन उनके बंगले पर मुजरा होता रहता है, जिसमें पुलिस के आला अफसरान भी शरीक होते हैं। एसपी माथुर तो हर वक्त तुम्हारे भाई के दरवाजे पर हाथ बांधे खड़ा रहता है। औरतों के मामले में वो बेहद नदीदा वाकया हुआ है। होगा, मैंने बेपरवाही से कहा। मुझे इन बातों से भला क्या सरोकार। कादरी बहुत देर तक बैठा मुझसे भाई साहिब की रंग रलियों और आशिकाना मिजाज के बारे में गुफ्तगू करता रहा और मैं यूं ही हूँ हाँ में जवाब देता रहा। कादरी की जुबानी ये इतला पाकर मेरे बड़े भाई बाकायदा जागीरदार हो गए हैं, मुझे मुतलिक कोई खुशी नहीं हुई, बल्कि मेरा जज्बा इंतकाम और भड़क उठा। बातों बातों में मैंने उनके बंगले का पता भी दरियाफ्त कर लिया था। कादरी ने मुझे अपने घर मदऊ किया, जिसकी मैंने हामी भर ली। उसके जाने के बाद मैंने बेरे को बुलाकर बिल की अदायगी की और होटल से बाहर निकल आया। एक करीबी दुकान से मैंने अपने लिए दो तीन मॉडर्न किस्म के जोड़े खरीदे और वापस अपने कमरे में आ गया। अब वो लम्हा आन पहुंचा था जिसका मुझे मुद्दतों से इंतज़ार था। मैं जल्द से जल्द अपने भाइयों को उनके किए की इबरतनाक सज़ा देना चाहता था। उस दिन घड़ियां सुस्त चल रही थीं। मैं कमरे में बुरी तरह टहल रहा था और अपने भाई को दिए जाने वाली सज़ाओं के बारे में गौर कर रहा था।
वक्त था कि कांटे नहीं कट रहा था। रात ग्यारह बजे तक मैं अपने कमरे में बैठा पेचो ताब खाता रहा। फिर मैंने अच्छी किस्म का लिबास पहना और होटल से निकलकर एक गाड़ी में अपने भाई के बंगले की तरफ चल दिया। जूं जूं मेरी मंजिल करीब आती जा रही थी, तू तू मेरे जहन में सुलगती हुई चिंगारियां शोले का रूप इख्तियार करती जा रही थी। मैंने तय कर लिया था कि अपने बड़े भाई को, जिसने बुजुर्गों की जायदाद के बंटवारे के वक्त मेरी हक तलफी की थी और मुझे गिरफ्तार करा देने की धमकी देकर दूध की मक्खी की तरह निकाल फेंका था, ऐसी सजा दूंगा जिसे वह तमाम उम्र याद रखेगा। खून की गर्दिश के साथ साथ मेरी रफ्तार भी तेज से तेज होती जा रही थी। मैं अपने अंदर ऐसी तवानाई महसूस कर रहा था जो बड़ी से बड़ी ताकतों को एक लम्हे में नीस्तो नाबूद कर देती है। मैं अपने ख्यालात में महव था कि ड्राइवर की आवाज़ ने मुझे चौंका दिया। वो मुझसे कह रहा था, साहिब, वो सामने जो बरकी कुमकुमे रोशन नजर आ रहे हैं वही बड़े जागीरदार साहिब की कोठी है। मैंने ड्राइवर की बात का कोई जवाब ना दिया। जिस मकान की तरफ उसने इशारा किया था वो बरकी रोशनियों का एक महल नजर आ रहा था। मेरा खून जोश मारने लगा। इंतकाम की आग मेरे सीने को जलाए डाल रही थी। मुझे वो दिन याद आ गया जब मेरे वालिद का इंतकाल हुआ था। मेरा ख्याल था कि बाप की मौत के बाद मेरे बड़े भाई मुझसे शफकत और मेहरबानी का बर्ताव करेंगे और बाप की जुदाई महसूस ना होने देंगे। लेकिन चंद ही दिनों बाद भाइयों की आंखें बदल गईं। बाप का कफन अभी पूरी तरह मैला भी ना होने पाया था कि आबाई जायदाद के बंटवारे का मसला खड़ा हो गया। हरचंद कि मुझे ये बात पसंद ना आई थी कि इतनी जल्दी जायदाद का बंटवारा किया जाए, लेकिन मैं खामोश रहा। मैंने यही सोचा था कि जो कुछ मेरे हिस्से में आएगा उसे सब्र शुक्र से कबूल कर लूंगा। किसी किस्म का लड़ाई झगड़ा करके वालिद साहिब के रूह को तकलीफ ना पहुंचाऊंगा। लेकिन उस वक्त मेरी हैरत की इंतहा न रही जब मुझे बिल्कुल ही नजरअंदाज कर दिया गया। मैंने दबी जुबान में वजह पूछी तो मेरे बड़े भाई ने ना सिर्फ ये कि मुझे डांटा डपटा, बल्कि ये धमकी भी दी कि अगर मैंने अपने हक के सिलसिले में जुबान खोली तो वो मुझे गिरफ्तार करवा देंगे। गुजरे हुए वाकयात यके बाद दीगरे मेरे जहन में उभरते रहे। उफ, उन लोगों ने मेरी जिंदगी किस कदर अजीरन कर दी थी। गाड़ी मतलूबा कोठी के करीब पहुंचकर रुकी तो मैंने देखा कि बड़ी बड़ी झिलमिलाती कारों की एक कितार वहां मौजूद है। अंदर से गाने बजाने के दिलकश आवाजें आ रही थीं। मैं अभी कोठी की बैरूनी सजावट को देख ही रहा था कि एक बावर्दी मुलाजिम लपकता हुआ गाड़ी के करीब आया और दरवाजा खोलकर एक तरफ हो गया। मैंने मुलाजिम की सज धज को बगौर देखा, फिर दिल ही दिल में खोलता हुआ नीचे उतर आया। मुलाजिम की रहनुमाई में जिस वक्त मैं उस बड़े हॉल में पहुंचा जहां राग रंग की महफिल जमी हुई थी, तो मेरी आंखें हैरत से खुली की खुली रह गईं। पूरा हॉल बकाए नूर बना हुआ था।
फर्श पर कीमती कालीन था, जिस पर शहर के रऊसा गाँव तकिए जमाए रक्सो सुरूर की महफिल से लुत्फ अंदोज हो रहे थे। दो ख्वाजा सरा थिरकते मटकते नवाबीन को शराब फराहम करने में मसरूफ थे। हाल में एक सिमत चबूतरे नुमा स्टेज बना हुआ था, जिस पर एक खूबसूरत तवाइफ रक्स करने में मसरूफ थी। दूसरी तवाइफें मेहमानों के साथ इधर उधर बैठी उनका दिल बहलाने के लिए अपना जादू जगा रही थीं। ये बड़ा हाल बादशाहों के ऐवानों की याद ताज़ा कर रहा था। छत पर फानूस लटके हुए थे। हसीनो जमील दोशीज़ाओं का हजूम था। राग रंग था, सरगोशियां थीं और हर शख्स इस सनम खाना रंगोबू में मदहोश नजर आ रहा था। बड़े भाई की जिंदगी इस अंदाज से बसर हो रही है, ये मेरे तसव्वुर में भी नहीं आ सकता था। अचानक मेरी नज़र अपने बड़े भाई पर पड़ी, जो हाल में बाएं जानिब बड़े क्रोफर से बैठे थे। उनके इर्द गिर्द तीन परी जमाल शौक लड़कियां बैठी मुस्कुरा मुस्कुरा कर उनका दिल लुभा रही थीं। भाई साहिब के दाहिनी जानिब तो एक नवाब बुजुर्ग मौजूद थे। बाएं जानिब जो शख्स बैठा था वो गट्ठे हुए जिस्म का मालिक था। चेहरे के तासुरात बता रहे थे कि वो सख्त गीर तबीयत का मालूम होगा, लेकिन उस वक्त वो जिस अंदाज में भाई से गुफ्तगू कर रहा था उससे यही जाहिर होता था कि वो उनके खास मदाहों में से है। लड़कियों को घूरने तकने के मामले में भी वो बेहद बेताब नजर आता था। उस वक्त मुझे कादरी की बात याद आ गई। कादरी ने मुझे बताया था कि एसपी माथुर भाई साहिब के सामने हाथ बांधे हर वक्त मौजूद रहता है और ये कि औरतों के मामले में वो बहुत ज्यादा नदीदा वाक़ हुआ है। मैंने एक बार फिर उसको गौर से देखा। डील डोल और रख रखाव के एतबार से भी वो मुझे कोई सख्त गिर पुलिस वाला ऑफिसर ही नजर आ रहा था। चंद लम्हे तक भाई साहब के ठाट बाट और महफिल के रंग ढंग को देखता रहा। फिर नवाबाना शान से सबसे बेनियाज होकर एतमाद से आगे बढ़ा। एक गाँव तकिया उठाया और अपनी नशिस्त जमा ली। मैं दीदा दानिस्ता भाई साहिब की तरफ ही देखे जा रहा था। मैं ये मालूम करना चाहता था कि वो मुझे देखकर पहचानते भी हैं या नहीं। एक बार इत्तफाकिया हमारी नजरें भी चार हुई, मगर भाई साहिब ने मुझ पर कोई खास तवज्जो न दी। मुझे देखकर यकीनन उन्हें कुछ याद ना आया होगा। मुमकिन है वो अब यही समझ रहे हों कि अफजल बेग कहीं मरखब गया होगा। कौन इन हंगामों में किसी को याद रख सकता है? और भाई साहिब के लिए मुझे याद ना रखना ही बेहतर था। वो मुझे देखकर यही समझे होंगे जैसे मैं भी मेहमानों में से एक था। मैं महसूस कर रहा था कि उनकी निगाहों का मरकज या तो हसीनो जमील लड़की थी जो उनके सीधे हाथ पर मौजूद थी और थोड़े थोड़े वक्फे से राज़ो न्याज की बातें करने लगी थी, या फिर वो शख्स था जिस पर मुझे एसपी माथुर होने का शुबा हुआ था।
ये कहानी अभी जारी है। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।